और अब एक स्टॉक जिसमें स्मार्ट मूव देखने को मिल रहा है और वो है पॉलीप्लेक्स। जबरदस्त एक्शन। एक वजह तो ये कि जैन साहब को पसंद आया आज स्टॉक ऑफ द डे के तौर पर, लेकिन उसके अलावा भी एक नहीं अनेक वजह हैं जिसके चलते इस स्टॉक में शानदार तेजी होती हुई दिख रही है। वरुण हमारे साथ तैयार है बताने के लिए सारे कारण जिनकी वजह से स्टॉक्स में दमदार एक्शन हुआ है। एसआईपी स्टॉक भी रहा है हमारा।
डेफिनेटली अनिल जी, ऐसा ही स्टॉक भी रहा है और मतलब मल्टीपल फोल्ड इसने रिटर्न दिए हैं। अगर आप सोचिए,
एक्चुअली इस इस एसआईपी स्टॉक में भी बड़ा डिस्कशन हुआ था, मेरे ख्याल से हजार रुपए के आसपास दिया था।
हाँ,
तब ऐसा डर लग रहा था कि ये तो 800 वाला हजार हो गया। तब एक्चुअली कई बार ये होता है कि आप अंदाज नहीं लगा पाते हैं कि स्टॉक में या मार्केट में कितनी तेजी बन सकती है, तो वो चांस लेना होता है। तो तब हमने हिम्मत किया नहीं अच्छी क्वालिटी का स्टॉक। और इसके एक ही रीजन है दीप, मैं बताऊं आपको हर एक इन्वेस्टर को इनका एक इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन है जो बीएसई पर और एनएसई पर इन्होंने रखा है, वो जाके पढ़ना चाहिए।
जी।
हम्म,
मतलब आप पढ़ेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आप किस तरह की कंपनी में निवेश कर रहे हैं। और मुझे पता है मेरे बोलने के बाद में आप कोई नहीं पढ़ेंगे, <laughs> इसलिए वरुण यहाँ बैठे हैं बताने के लिए, <laughs> पढ़ के बैठे हैं।
पढ़ के डेफिनेटली।
वरुण बताइए क्या क्या खास बातें हैं।
तो अनिल जी, हाँ, तो अनिल जी सबसे पहले तो अनिल जी जो कारोबार में ये है वो कारोबार फ्लरिश कर रहा है। सबसे पहली बात तो ये है, बेसिकली ये जो पेट फिल्म है यानी कि जो पॉलिस्टर फिल्म्स बनाने का कारोबार है वो ये कंपनी करती है और टॉप दुनिया की टॉप कंपनीज में जो है वो ये कंपनी शामिल है। इनफैक्ट अगर इस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट देखेंगे तो दुनिया की टॉप सात जो कंपनीज है उसमें ये कंपनी जो है वो शामिल है। ये सबसे बड़ी बात है। अब ये तो हम सब जानते हैं कि पैकेजिंग फिल्म्स का कारोबार जो है वो ये कंपनी करती है, काफी सारी एफएमसीजी कंपनीज को ये कंपनी केटर करती है, बाकी कंपनी को भी ये कंपनी केटर करती है। लेकिन दो बड़े सेक्टर्स है जो कि आगे चल के कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा ग्रोथ ड्राइवर रह सकते हैं, क्योंकि ये जो पेट फिल्म्स है इनका इस्तेमाल दरअसल हेल्थ केयर और साथ ही साथ ईवी इंडस्ट्री में होता है। ये सबसे बड़ी बात है। इनफैक्ट कंपनी ने अपने प्रेजेंटेशन में दिया भी है, ईवी इंडस्ट्री में इस कंपनी के प्रोडक्ट का एक बहुत बड़ा इस्तेमाल होता है। आप सोचेंगे पेट फिल्म्स जो कि पैकेजिंग में यूज होती है वो ईवी इंडस्ट्री में कहाँ काम आएंगी। तो बेसिकली ये जो पेट फिल्म्स होती है, जो थिन पेट फिल्म्स जिसको बोलते हैं, उनका इस्तेमाल जो बैटरी में बेसिकली अगर आप सरल शब्दों में समझेंगे तो बैटरी जो गर्म होती है उसको कूल ऑफ करने के लिए होता है। और ईवी स्पेस में ये जो बैटरी का काफी बड़ा इस्तेमाल होता है और गाड़ियों में जब ईवी ज्यादा, आप बैटरी ज्यादा इस्तेमाल करेंगे तो जाहिर सी बात है उसको आपको कूल ऑफ ज्यादा करना पड़ेगा।
अच्छा,
इसके लिए इस प्रोडक्ट का जो इस्तेमाल है वो होता है एनर्जी और पावर।
मतलब जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो भी हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बैटरी है, ठीक है।
हाँ, बैटरी है,
वो बैटरी जब आप लगा के चार्ज करेंगे तो बैटरी गर्म हो जाएगी।
राइट, गर्म होगी
उस बैटरी को गर्म करने के लिए एक फिल्म या वो लगाई जाती है ना, हाँ, उस फिल्म लगाने में जो मटेरियल का इस्तेमाल होता है वो पॉलीप्लेक्स बनाती है।
जो यूज होते हैं, हाँ इंसुलेटर्स भी कहते हैं इनको, जिसको ओवरऑल यूज होते हैं जिसमें वो डेफिनेटली वो पॉलीप्लेक्स बनाती है और दुनिया में सातवीं सबसे बड़ी कंपनी है उसकी, सातवीं सबसे बड़ी कंपनी है इंडिया में तो नंबर वन ही है, राइट नहीं
अच्छा, सातवीं तो इंडिया में तो नंबर वन ही होगी। <laughs> मेरे ख्याल से इंडिया में तो और कोई बना भी नहीं रहा शायद, ये पहली कंपनी जहां तक मेरा ख्याल।
हाँ, वैसे तो ग्लोबली थ्री एम बनाता है जहाँ तक मुझे याद है, हाँ इंडिया में बनाने वाली ये है।
हाँ, ग्लोबली तो है, इंडिया में बनाने वाली तो पॉलीप्लेक्स ही।
हम्म।
तो उसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा जो इस कंपनी को मिलने वाला है। बेसिकली उसको कहते हैं कि एनर्जी और पावर डेंसिटी जो है उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल में करने के लिए इसका यूज़ होता है और बैटरी की लाइफ बढ़ाने के लिए और उसके जो ओवरऑल लाइफ साइकिल है उसकी और सेफ्टी करने के लिए जो प्रोडक्ट इस्तेमाल होता है वो ये कंपनी बनाती है।
हम्म।
तो उसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा और इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल अब तो हेल्थ केयर में भी ज़्यादा होने लगा है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके हेल्थ केयर के जो इक्विपमेंट्स है वो काफ़ी यूज़ होने लगे हैं तो वो भी एक बहुत बड़ा एरिया जो कि इस कंपनी को फ़ायदा होगा। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। इस कंपनी का जो रॉ मटेरियल है वो दरअसल नेचुरल गैस और ऑयल से कहीं ना कहीं प्रोड्यूस होता है। तो जैसे जैसे आप देखेंगे नेचुरल गैस और ऑयल के दाम कम होते हैं ना तो उसका भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है इस कंपनी को।
अच्छा इनको फ़ायदा है वो?
उसका भी फ़ायदा है। तो दोहरा फ़ायदा।
हम्म।
और अनिल जी तीसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हम जब देखो डिविडेंड के नाम पे कोल इंडिया को याद करते प्राइवेट कंपनीज़ को याद नहीं करते।
करेक्ट।
2017 से अब तक इस कंपनी ने 320 रुपए का डिविडेंड दिया है।
हाँ तीन सौ बीस रुपए।
2017 320 हाँ 2017 में इस कंपनी का भाव हुआ करता था नवंबर में 530 के आसपास।
पंद्रह परसेंट।
यानी कि अगर आप तब से होल्ड कर रहे हैं तो आपकी होल्डिंग वैल्यू सिर्फ़ दो सौ रुपए की है, स्टॉक अठारह सौ रुपए।
हम्म। हम्म।
इस तरह की रिटर्न इस कंपनी ने कमा के दिए।
और लगातार पाँच या छह क्वार्टर से डिविडेंड क्वार्टरली डिविडेंड है।
डिविडेंड, क्वार्टरली डिविडेंड दे रहा है।
लोगों को साल में एक बार देने में पसीना आता है है ना?
<laughs>
ये क्वार्टर अरे गजब की कंपनी है।
हाँ
जितना आप इस कंपनी के बारे में पढ़ेंगे उतना प्यार करेंगे।
राइट अनिल जी, ये तो है,
और इसीलिए मैं कई बार बोलता हूँ कुछ कुछ स्टॉक्स को है ना प्राइस टारगेट पे नहीं रखना चाहिए टाइम टारगेट पर रखना चाहिए।
टाइम टारगेट।
सही बात है,
साल दो साल तीन साल के लिए रख के छोड़ दो इनको तभी आप बढ़िया पैसा बना सकते हैं। तो बहुत बढ़िया क्वालिटी स्टॉक्स हैं जो आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए।
राइट।
मार्केट की गिरावट में लिस्ट बना के रखें जब कभी भी नीचे आए फिर से।
और इसके मार्जिन अभी तो अनिल जी 26 परसेंट के आसपास है, ये और बढ़ेंगे। ये नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज लगा रहे हैं जिसके लिए केपेक्स भी कर रहे हैं और कंपनी ने खुद ने कहा है कि इसके चलते मार्जिन ऑलरेडी बढ़ेंगे। 2017 की मैं पढ़ रहा था इनफैक्ट फाइनेंशियल, तब 12, 13, 14 परसेंट के आसपास के मार्जिन हुआ करते थे, वो बढ़ के ऑलरेडी 26 परसेंट आ चुके हैं और यहाँ से और बड़ी ग्रोथ होने वाली है।
और एक और चीज़ आपने बताई नहीं, जो प्रमोटर्स की तरफ़ से एग्जिट होने का प्लान भी है, जिसके लिए गोल्डमैन सैक्स ऑलरेडी अपॉइंट हो चुका है ऑफिशियली, और उनकी तरफ़ से भी अब आगे इस पर जो भी अगर नए दावेदार आएँगे तो ज़ाहिर सी बात है। इसके लिए एक और मैं बताऊं, पार्कसंस करके एक बेंगलोर में कंपनी थी अनलिस्टेड, जो वारबर्ग वारबर्ग पिनकस ने खरीदी है।
ओके, अच्छा,
अगर उस वैल्यूएशन पे पॉलीप्लेक्स बिके तो भाव तीन से साढ़े तीन हजार रुपये होता है,
वाह,
बाप रे,
जबकि वो तो पार्कसंस इसकी साइज के मुकाबले में कुछ भी नहीं है, इतनी सी है बिल्कुल।
राइट, ओके।
और इनके छह में से पांच प्लांट तो इंडिया के बाहर हैं
हाँ, तब तो और सस्ता दिखने लगा है।
और हाईएस्ट कॉर्पोरेट गवर्नेंस वाली कंपनी में से एक है।
हाँ।
अमेजिंग।
जबरदस्त।
ओके, तो ये है आपके लिए पूरी कहानी पॉलीप्लेक्स की जो वरुण ने आपको बताई कि जबरदस्त एक्शन इस स्टॉक में होता दिख रहा है। दमदार रैली के पीछे ये नई ट्रिगर्स और नए ट्रिगर में सबसे बड़ा नया ट्रिगर है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इस कंपनी की एंट्री।